आचार्या 90FM आज आमी तुम्चा समोर एक कारेक्रम घिव नालो आहोत जो आहे मानसिक स्वास्थय या विश्रया वर्ती 10 अक्टोबर आज जागतिक मानसिक स्वास्थय दिवस कि वा वोल्ड मेंटल हेल्थ दे मनु नहीं जान ला जातो आणी त्यात निमितने हा आए कारेक्रम हमियाज करता होत आपन सग्ण आपल्या शारैारिक स्वास्थय जा विश्यार भूब करतो ताचा सथी आपन बरे गोष्टी करतो पण अपल्या मानसिक्स वास्थे सठीक आय केला पाईजे ताची काजी कशी गितली पाईजे याचा बदल भार बोलल जातने आणि या मानसिक्स वास्थे देवसाचा जो टॉपिक आहे तो अच्चुली आहे अपल्या वर्क प्लेस मांजे जिथे आपन काम करतो अशा ठीकांची अपली मानसिक्स वास्थे पन हाँ कारेक्रमा पन मुलान साठी करत असल्या मुए कॉलेच चा मुलान साठी करत असल्या मुए आज आमी जो टॉपिक ने वडला है तो आहे तणाओ, मानसिक तणाओ आणि तया बद्दल चाज आपन बोलना रहोत सो सुपर्णा माम तुम्ही सुरू करू शक्ता का आणि छोटी शे गोश्ट सांगू शक्ता का कि मानसिक तणाओ मंजे नक्की का है आणि तचे काय प्रका रस्थात येस माम हलो नमस्कार एवरिवन मेरा नाम सुपर्णा है तो जो तणाओ हम जो कहते हैं मानसिक तणाओ जिसे हम कहते हैं वो एक जो हम महसूस करते है कि कुछ भारीपन लग रहा है कुछ बेचैनी सी लग रही है काम में मन नहीं लग रहा हमारा ध्यान नहीं लग रहा रोज की काम पे बहुत थकावट महसूस होना शरीर में से ताकत ही खतम हो गई है ऐसा महसूस करना ये सारे तनाव के दूसरे अलग-अलग प्रकार होते हैं अभी रोज के जिन्दगी में कुछ हद तक तनाव जो है वो नॉर्मल है वो होता है कुछ ना कुछ रोज के तनाव मैसूस होते रहता है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हर एक प्रकार का तनाव जो है वो बुरा है कुछ हद तक तनाव होता ही है उसको हम कुछ कर नहीं सकते और कई कबार ये छोटी-छोटी चीजों को लेकर जो तनाव होता है वो हमसे मैनेज भी हो जाता है हम कु उसे जो कहते व्यथा कहते हैं कि कुछ और करने ही नहीं हो रहा हमें हमारा पूरा का पूरा ताकत जो है इस तनाव नहीं खा लिया है हमें हमारे रोज की जिंदगी में ध्यान देने नहीं हो रहा हमें जो काम करना है वो हम काम नहीं कर पा रहे हैं हमारा पूरा का पूरा ध्य तरफ जा रहा है हमें पूरे दिन थकावट मैसूस हो रही है हमें अलग अलग लक्षन होते हैं जो हम बाद में देखेंगे जब ये सारी मैसूस होती है कि हमें रोज की जिन्दगी में एक अडचन आ रही है, तब उस तनाव को लेके हमें कुछ तो करना चाहिए, कुछ एक हमें आक्षन लेना चाहिए जिससे हम तनाव कम कर सके, अब जरूरी नहीं है कि हम तनाव को इस हद तक बढ़ने भी दे, दो तरह के तनाव होते हैं, एक होता है acute stress जिस हम कहते हैं तीवर तनाव, अभी जैसा कि इसके नाम में ही है, तीवर मतलब कि इस तरह के तनाव की तीवरता बहुत ज्यादा होती है, बहुत intense होता है, और ये किसी घटने को लेकर एक reaction होता है, मतलब की समझ लेजिए अभी तो उसको लेके हमें जो टेंशन होती है तो वो पेपर होने तक हमें उसकी स्ट्रेस होती है उसको लेकर तनाव होता है और वो पेपर होने के बाद वो तनाव चला भी जाता है लेकिन वो पेपर होने तक का तनाव कैसा होता है कितना कुछ हमारे दिमाग में चलता है हम कितना क कुछ सोच लेते हैं उस चीज़ को लेके उसकी तीवरता बहुत ज्यादा होती है मतलब कम समय के लिए होता है लेकिन काफी तीवरता स्यादा है यह करेक्ट और दूसरा होता है स्थाई तनाव यह लंबे समय तक चलते ही रहता है और इसका इसकी तीवरता इतनी नहीं होती यह कई का बार हम मैसूस ही नहीं करते और यह बहुत कम कम तीवरता है और ऐसा होता है कि कुछ टाइम बाद हमें आदत भी लग जाती है इसकी कि हाँ चलो यह तो रोस की करके हम उसको मान के उसको पकड़ के हम चलते रहते हैं हमें उससे रोस की जिन्दगी में कोई तकलीफ नहीं हो रही है उसके होने से लेकिन क्या होता है ना मैम अभी अभी जैसे आप समझ लो मैं दूद का बरतन गरम कर यह मैं दूद गरम कर लिए कुछ देर तक जब गरम पर आजाता है सब बाहर गिर जाता है मतलब समझ रो एक छोटी सी चीज हमें बस चाहिए कि पूरा सब अंदर का जो जमा है सब बाहर निकलने तो इस प्रकार के तनाव में अकसर यही होता है काफी लंबे समय तक जो भी कुछ चल रहा है जो भी यह तनाव है जो छोटी-छ आnya गुख सव्कीर सोचते हैं कि अरे तो इतनी चौटी से बाती में इस पे इतना क्यों गुश्सा कर गया मुझे इतना क्यों बुरा लग गया वह इसलिए क्योंकि इतना कुछ में चल रहा है कि इसकी सीमा रीच हो गए और फिर हमने उसपे बहुत एक्सेसिव रियक्ट कर लिया क्योंकि वह इतना जो अब तक जमा था सब साथ में बाहर निकला है इसके एक्जाम्पल्स हो सकते हैं जैसे अगर फैमिली में कोई इस्यूज हो रही है तो वह रोज की ही चलते हैं रोज हम उसे करते रहते हैं तनाव और यह सब जो होता है आगे चल के कभी बड़े से हम रियाक्शन देके बड़े से निकलता है तो जैसा होता है भले ही छोटे-छोटे मात्राव पर हम यह महसूस कर रहे तनाव लेकिन इसका जो हमारे सेहत पर असर है यह होते ही रहता है बैक्राउंड मे और फिर जो उसका फाइनल रिजल्ट होता है वो भी हमारे सेहत पर असर करता है हमारे शारीरिक सेहत पर और हमारे मालसिक सेहत पर भी बिलकुल और मुझे ऐसे लगता है कि यह जानना बहुत जरूरी है कि मैं कब समझ सकते हूं कि मुझे सच में ऐसा स्ट्रेस हो रहा है क्य चाहूंगे ऐसे लक्षन जो हम जान सकते हैं जिससे कि अच्छा चलो ये हो रहा है तो शायद मुझे कुछ न कुछ होता है हम डॉक्टर के पास जाते है मुझे ये दर्द हो रहा है पीठ में दर्द हो रहा है मुझे उल्टी जैसे महसूस हो रहा है या फिर बहुत हैडेक्स हो रहे है सिर में बार बार दर्द हो रहा है और कई बार क्या होता है कि डॉक्टर बोलता है कि पर आपको शायर रिक तो मुझे लगता है अपने चेस्ट में पेन होना है ना चाती में दर्द होना बहुत बार-बार हमें बहुत पसीना आते रहता है बिना किसी कारण की या फिर नीन नहीं आती है या फिर कुछ जादा ही नीन आती रहती है ऐसी जो चीजे है मुझे लगता है वो शाड़िक में हम देख सकते हैं. दूसरा जो होता है हो हमारा मानसिक, हमारे भावनिक रित्या हमें किस तरीके से ये चीजे दिख सकती है. तो पहली जो चीज है मुझे लगता है कि हम बार-बार इरिटेटेड रहते हैं. चोटी सी चीज हो जाए जैसे आपने बोला चोटी सी चीज हो जाए तो हम एकदम रियाक्त कर देते हैं. या फिर हम कॉंसेंट्रेट नहीं कर पाते हैं. जब पढ़ाई कर रहे होते हैं तब बिल्कुल भी हमारा ध्यान वो पढ़ाई पे नहीं रहता. और एक चीज होती है कि जब बहुत ताइम तक हमारे हम तनाओ के अंदर रहते हैं तो उस ताइम पे हमारे जो स्मरण शक्ती है, मेमरी है उस पे भी बहुत असर हो सकता है. अब मान लो कि एक्जाम के टाइम पे हम पढ़ाई कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा स्टेस हो रहा है और मेमरी पे हमारे असर हो गया तब तो हम पेपर लिखते समय कुछ लिखी नहीं पाएंगे कुछ याद ही नहीं आएगा तो मुझे लगता है ये बहुत जरूरी चीजे हैं जो हमें समझना कि अच्छा मैं याद तो कर रही हूँ पर मुझे कुछ याद ही नहीं रह रहा है ये समझना और उसके उपर उसी टाइम पे कुछ ना कुछ करना ये मुझे लगता है जरूरी है उसके अलावा ये चीजे तो हम अपने खुद में देख सकते हैं पर कुछ लोग होते हैं जो हमें बताते हैं कि अच्छा तुम ना काफी तनाव के अंदर लग रही हो तनाव दिख रहा है तुमारे उपर तो वो कैसे दिखता है तो मुझे लगता है फीवह सामने वाले हमें सेकते हैं, हम किसी कोjan को बता सकते हैं किसी खयालों में गुम हुए रहना है न हम देख सकते हैं किसी को जो हमारा दोस है जो पहले बहुत अच्छे से मतलब बाते बाते करते थे अपने गुल मिलके रहते थे अचानक एकदम अलग रह रहे हैं है न अपने खयालों में ही रह रहे हैं तो ये चीजे पूरे सामाजिक वातावरन से अपने आपको दूर कर लेना बार-बार जगडे करते रहना ये ऐसी कुछ चीजे है जो हमें बता सकती है कि सच में हमें मानसिक तनाव है हम उससे गुजर रहे है और ये हमें observation से ही पता चलता है जब हम अपने आपको देखते है मैसूस करते है तब हमें पता चल जरूरी बात बता दी कि हम अपने अंदर तनाव को identify कैसे कर सकते है पहचान कैसे सकते है क्या लक्षन होते है उसके अभी मैंने ये तो जान लिया कि मुझे तनाव हो रहा है अब मैं उससे manage करने उसे कम करने के लिए क्या कर सकती है तो क्या आप इस पे कुछ बता सकते हैं ये तो बहुत ही important सवाल है मुझे लगता है तनाव क्या है ये हमें थोड़ा बहुत तो अपने आपके बारे में पता होता ही है पर अभी उसके करे क्या जब आएगा तब हम करे क्या और जैसे आपन तनाव आने से ये उसका तीवरत आकम रखने के लिए तो मुझे रखता है पहली चीज जो मैं बताना चाहूंगी वो है जिसको हम resilience कहते है रेजिलियन्स ये ऐसी चीज है जिसका मतलब है कि देखो हमारे सबकी life में जिंदगी में कुछ ना कुछ कठिनाईयां आती है मुश की लोग से सामना करके उसके बाद भी खड़े होना उसके बाद भी गिरकर उठना जिसको हम कहते हैं अब resilience हम अपने आप में पैदा कर सकते हैं जरूरी नही एकि वो सीफा नहीं जा सकता उसके लिए क्या कर सकते हैं तो पहले बात तो हमारे आसपास बहुत ऐसे लोग होते जो हमें मदद करने के लिए तयार होते हैं बहुत नहीं तो अटलीस हमें पता है कि एका दो लोग है जिनसे हम मदद मांग सकते हैं मैं तो कहती हूँ कि ऐसे लोगों का ना मैं अपने पास लिस्ट बना के रखती हूँ कि चलो मुझे जब भी कोई प्रॉब्लम आएगी ये लोग है तो मुझे पकाई मदद करी देंगे तो इससे क्या होता है कि जब हम तरनाव महसूस कर रहे होते हैं तब हमारे पास उतनी क्षमता नहीं होती इन चीज़ों के बारे में सोचने की मैं किस से जाके बात करूँ अब कौन होगा जो मुझे मदद कर पाएगा तो अपने आप के लिए एक आसान तरीका करना और इन लोगों के बारे में पता रखना और जब भी मदद लगे तो उनकी मदद मांगना मुझे लगता है ये बहुत important चीज़ है दूसरी जो चीज़ है हम खुद को भी मदद कर सकते है किस तरीके से तो मुझे से लगता है कि हमारे जो हमारे सब के अंदर कोई ना कोई strength होती है खूबिया होती है और वो खूबिया जानना सबसे पहले हमें पता ही नहीं होता हमारे अंदर क्या खूबिया है मुझे लगता है बच्चपन से हमें ये बताया जाता है कि ये कमिया है इस पर काम करो पर हमारी खूबिया क्या है इसके बारे में बहुत कम लोग बात करते हैं तो मुझे लगता है कि ये बात करने का समय अभी है अपनी खूबिया ढूंडू क्या चीज़े है जो आप तनाव के टाइम पे इस्तिमाल कर सकते हो जिसका आप यूज कर सकते हो उन खूबियों को लिख देना, मैं तो वापस मैं वही बोलूँगी कि लिस्ट बनाना कि मेरी strengths क्या है, मेरी खूबिया क्या है पहले कभी मुझे stress आया होगा, मैंने उसके सब किस तरीके से deal किया था, किस तरीके से उसका सामना किया था, क्या चीज़े मेरे लिए अच्छी रही थी, क्या चीज़े अच्छी नहीं रही थी, यह जानना और उन तरीकों को हमारे हम जिस तरीके से उनको responding करते हैं उनको जानके उस तरीके से respond करना भी हम कर सकते हैं एक और चीज़, एक simple exercise मैं बताती हूँ जो हम रोज कर सकते हैं हमें बचपन से बोलते हैं diary लिखो, diary लिखो अब डाइरी में तो हम क्या लिखते हैं कि मैं इतने बजे उठी, मैंने इतने बजे नाश्ता किया, इतने बजे मैं स्कूल गई है, कॉलेज गई है, वोटेवर, मुझे लगता है कि हम इस तरीके के डाइरी लिखे, जिससे हमें काफी पॉजिटिव या सकारात्मक महसूस हो, तो एक gratitude journal कहा जाता है जिसको, जो हम रोज रात को ये activity कर सकते हैं, simple है एकदम, क्या करना होता है कि रात को जाते वक्त, एक हमारे पास डाइरी रखनी है, रोज रात को सोने के लिए जब हम जाते हैं, तब उसमें लिखना है कि आज के दिन में मेरे, whatever, जितने भी घंटे र रतग्य हूँ, जिसको मैं thank you बोलना चाहती हूँ, या मैं बहुत खुश हूँ कि ये चीज आज मेरे दिन में हुई, जिंदगी में हुई, तो वो तीन, आप तीन से जादा भी लिख सकते हो, पर तीन तो minimum हम लिख सकते हैं, और वो एकदम छोटी छोटी हो सकती है, जरूर जरूरज आज सूरज आया और मुझे काफी अच्छा लगा, मेरा मूड अच्छा हो गया, तो मैं सूरज का नाम लिखूंगी कि अच्छा हूँ था, और था ये तो ये बहुत इससे क्या होता है कि हम जब सोने जाते हैं, तब हम काफी सकारात्मक विचार लेके सोने जाते ह क्या होता है हम सोचते रहते हैं कुछ चीजों के बारे में जो उच्छी सकारात्मक नहीं है, तो ये एक बहुत अच्छा मुझे लगता है तरीका है अपने आपका रेजिलियन्स भी बढ़ाने का, अधिंक ये आदत के तोर पे बताये या जैसे भी लेकिन हमारे मन की आदत होती है कि बूरी चीजों पर ज्यादा तो हम ऐसे आक्टिविटीज करके अपना फोकस भी शिफ्ट कर सकते हैं उन चीजों पर जो अच्छी हो रही है और उससे भी मूड बहुत असर कर सकता है मूड पर जैसे आपने बताया ये अक्टिविटीज में आप जैसे बोरे थी देना मुझ मैं यॉण यादा रहाए था जैसे हममें फ्रframe कि जो कहते हैं हम हमेशा चूट लगत लग तो पाने साथ रख लिए तो यह भी फिर्स एड की तरह कि कुछ हो गया तो तुरंत हमें अपने सामने सामने मिल जाएगा कि हमें क्या करना आ अगे और कितना आसान हो जाता है काम यह बहुत अच्छा एक्जाम्पल यह तो वैसे ही अभी इनके साथ साथ यह तो ऐसी चीजे हैं जिसमें हमें थोड़ा सोच के अंदर जाग के जिसे इंट्रोस्पेक्शन कहते हैं अंदर जाग के खुद पर आइडेंटिफाइ करना पहचानना यह सब गुन को व जाते हैं जो है कि खुद का ध्यान रखना जिसे हम सेल्फ केर कहते हैं अब सेल्फ केर भी आजकर के जमाने में इसको बहुत मार्केटिंग करके मॉनेटाइज कर दिया है एडवर्टाइज कर दिया है कि स्पा में चले गए या कुछ अपने उपर शॉपिंग कर लिया पैस बहुत चोटी चोटी चीजे होती है जो सेल्फ केर पे गिनते हैं जैसे कि समझ लो अपने शारीरिक सेहत का ही ध्यान रखना कि हमने एक बालेंस डायेट खाया हमने हैल्डी खाना खाया हम पानी पी रहे है अच्छे से खुद को हाइडरेट कर रहे है दिन में हम साथ से और इसका जो असर है यह हमारे मानसिक सेहत पर भी पड़ता है उसी के साथ साथ एक बहुत जरूरी चीज है जो हम बचपन में बहुत करते थे होबी के नाम पर कि आज मैंने रीडिंग कर लिया आज मैंने पेंटिंग कर लिया ड्रॉइंग कर लिया गाना गा लिया डान्स क और बच्पन में तो ऐसे competition होता था कि किसके पास सबसे ज्यादा hobbies है लेकिन बड़े होते होते आप देखेंगे तो कितने सारे hobbies हमारे छूट ही जाते हैं क्योंकि बहुत सारे अलग-अलग चीजे आ जाती हैं लाइफ में responsibilities बढ़ जाती है career academics इन सब का pressure आ जाता है और इन सब क बीच में हम इन चीजों पर ध्यान देना बूल जाते हैं जिसमें से हमें इतनी जादा खुशी मिलती है तो कम से कम दिन में एक पान से दस मिनिट या पंदरा मिनिट निकाल लेना अपने hobbies के तरफ ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एक जो शुरू किया वो पुरा खतम ही करना है एक दस मिनिट बैट के कुछ ड्रॉइंग कर ली भले आधा बना दिया लेकिन उससे वो जो एक मूड अपलिफ्ट होता है उसका भी बहुत असर पड़ता है हमारे सेहत पर अभी कई कबार हम ऐसा सोचते हैं कि अगर मुझे पढ़ाई करनी चाहिए उसमें मैं पंदरा मिनि अलग नजरिया आपको ओफर करना चाहूंगी कि ऐसा सोचो कि पंदरा मिनिट का हमें ब्रेक ले रहे हैं और हम कुछ ऐसा करें जिससे हम रिफ्रेश्ट फील करें जिससे हमारा एकदम माइंड खुल जाए फ्रेश हो जाए जैसे अभी एकदम आप बंद रूम से ताजी कि तरफ जाते तो कितना फ्रेश फील करते हो तो आपको ऐसा एक अनुभव होगा यह अक्तिविटी करके और फिर आप सोचो कितने ज्यादा फोकस और कॉंसेंट्रेशन के साथ अपना काम कर सकते हो और फिर सोचो कि इससे आपको कितना फायदा हो रहा है तो यह चीज है ज उसी तरह self-care के भी गोल्स बनाना कि आज के दिन में मैं इतना लीटर पानी पीऊंगी, आज के दिन में मैं 10 मिनिट एक्सिसाइज करूंगी, आज के दिन में ये वाला होबी अपने time निकालूंगी, ऐसे छोटी-छोटी गोल्स रखना जो हम खतम करें, complete करें और इससे एक त और सबसे जरूरी बात है, आज कल मना करना, boundaries जो होते हैं, इसे set करना, जो सीमा होती है अपनी आसपास, कि अगर हमें लगे कि ये चीज मैं अभी नहीं कर सकती हूँ, तो मना कर देना, कई का बार हम प्रेशर में आके अपने अंदर बहुत काम ले लेते हैं, अपने उपर, कई कबार हमें मालुम है कि हमारे पास टाइम नहीं है, फिर भी हम लोगों को हाँ कह देते हैं, हाँ ठीक है चलो हम यहाँ चले जाएंगे, लेकिन इन सबसे हम यह नहीं सोचते कि आगे जाके हमें तकलीफ भी कितनी हो रही है, हैना काम का प्रेशर कितना बढ़ जाता है, क इसमें एक तो मुझे यह कहना है कि इसमें बिल्कुल यह कोई स्वार्थी व्यवाहार नहीं है यह आपको एक बुरा इंसान नहीं बनाता है आप खुद पे फोकस कर रहे हो आप खुद का ध्यान रख रहे हो ऐसा सोच कर आप अगर चाहो अगर आपको लग रहा है कि आपसे नहीं हो पाएगा तो मना करो अपने बाउंडरी इस तरह से हमें रखने चाहिए तब जाके हम हमारे सेहत का भी अच्छी तरह से ध्यान रख पाएंगे बिल्कुल सही बात करिया अपने और मुझे ऐसे लगता है कि चलो यह सारी चीजे नहीं पर इसमें से एक चीज तो हम टाइम कहां से लाए तो मुझळनाग्ता है कि इसके बहारे में आप क्या बताना चाहिए कि कैसे मानेज करें सही बाते माँ अचकर तो इतना कुछ क्रिमा करना रहता है इतनी सावारिक पास्टि कि लाइफस्टैल हो गह गयी है हमारे कि जो चीजें हमें आक्च Tillं में करनी ह उसके लिए ही टाइम नेले बोल रहे तो सबसे ज़्याना जरूरी kindly हाँ कम है कितना कई का रहे हुआ है लेकिन अगर हम लिस्ट बना के देखे तो वह होता है अगले दिन मुझे क्या क्या काम करना है इसका एक लिस्ट बना के रख ले एक लिस्ट हमारा तयार हो गया उसके बाद यह देखना कि इसमें सबसे ज्यादा जरूरी क्या है अब यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट स्टेफ है क्योंकि हम सोचते कि मुझे सारे काम अभी के अभी आज के आज खतम करने है लेकिन यह जरूरी नहीं होता कभी कुछ काम ऐसे होते जो इंपोर्टेंट होते है जिसका तभी के तभी होना जरूरी है कुछ काम ऐसे होते जो अगले दिन या अगले ह अफ्ते तक भी चले गया तो चलेगा उसमें कुछ हमें कोई परिशानी नहीं होगी उसे कुछ काम ऐसे होते जो नहीं भी किया तो चलेगा तो यह सोचना बहुत जरूरी है कि मेरे लिए अभी कौन सा काम करना ज्यादा जरूरी है और उस पे फोकस करना पूरा टाइम सब्सक्राइब करना तो चलेगा यह समझने के बाद एक और अगर अभी सोचो मुझे फॉर्स्ट फ्लोर से सेकेंड फ्लोर जाना है और बीच में सीडी ही नहीं तो मैं जाओंगी कैसे है इतना बड़ा चलां कोई कैसे मारेगा तो इसमें जरूरी क्या है कि हम स्टेप सब्सक्राइब कर लिए उसी तरह जो हमारे एकदम बड़े बड़े काम होते हैं जो हमें लगता है कि अरे बाप्रे इतना सब में कैसे करूंगी इसको अगर हमने छोटी-छोटी टास्क में ब्रेकडाउन कर लिया जो फटा-फट खतम हो ईजीली खतम हो तो हमारे वह काम को आसानी से खतम कर सके इसके बाद आजकल बहुत जरूरी यह है कि हमें डिस्ट्राक्शन बहुत तरके होते हैं और जैसे एक बहुत कॉमन यह है फोन का डिस्ट्राक्शन बहुत होता है तो इसमें एक जरूरी बात है कि अगर हम पढ़ाई कर रहे हम कुछ असाइन्मेंट कर तो हम हमारे phone को side में रख दे कई दूर रख दे और उसे silent में रखे notifications बन कर दे ताकि उससे हमें distraction ना हो अभी आजकल का जमाना भी technology का है तो बहुत बार काम भी हमारा phone पे ही होता है laptop पे ही होता है तो ऐसे time पे ऐसा हमें करना है कि जो social media वाले apps होते हैं जो apps होते हैं जिसमें हमें distraction हो सकता है उन सारे apps के notification बन कर देना और सिर्फ वही चीजे चलाना जिसमें से हमें काम है ऐसा करके भी हम distractions को कम कर सकते हैं अभी एक और चीज है इन सब में हमें rest नहीं बूलना है क्योंकि हम एक के बाद एक एक के बाद एक अगर काम करने बैढ़ गए तो हम ठक जाएंगे और फिर हमारा आगे का काम होगा ही नहीं तो बहुत जरूरी है कि हम काम के बीच में breaks ले तो इसमें एक टेक्नीक होता है जो मैं आपको बताना चाहूंगी काम करे हो 25 मिनित तक आपने काम कर लिया उसके बाद आप एक फाइा अधा घंटा ऐसा तो हम क्या कर रहे हैं, बीच-बीच में break ले रहे, इसके हमें एक दम over Tudo नहीं लग रहा हमें एक दम है बहुत जादा काम है, ठकावट नहीं हो रही हम break ले रहे, उसमें हम fresh हो जा रहे और इसके हम ज्याधा अच्छी तरह focus भी कर पाएंगे काम पे और एक last point जो मुझे कहना है इसमें वो ये है कि कई कबार हमारा time चीजों में ज्यादा इस वज़े से लगता है कि हम संतुष्ट नहीं होते हमारे काम से हमें एक perfection अचीव करना होता है कामों पे कि ये ऐसा ही होना चाहिए और तब तक हमें लगता है कि काम बराबर हुआ नहीं है और हम रुखते नहीं है और हम एक काम को जरुरत से ज्यादा time देते और इतना time गवा बैठते कि बाकी कामों के लिए time बचता नहीं है तो आइ थिंक ये बहुत जरूरी है कि हम खुद को एक मौका दे कि हम perfect ना बने एक गलती की गुंजाईश होने दे गलती सबसे होती है खुद की तरफ वो एक compassion जिसे कहते हैं खुद की तरफ करुना दाई बनना ये हमें करना है इससे भी हम time अपना बचा सकते हैं मैं मैं आपको इसी topic पर आगे पूछना चाहती हूँ कि हम खुद की तरफ करुना दाई कैसे बन सकते हैं self compassion जो है ये कैसे हम achieve कर सकते हैं बिल्कुल मुझे लगता है self compassion जो एक चीज हम अब भी बात करने वाले है खुद की तरफ करुना दाई होना वो एक बहुत ही महत्वपूरणा चीज है हमारे तनाव से बचने के लिए और अगर आता है तो उससे जूजने के लिए जैसा आपने कहा कि हम हमेशा perfect होना चाहते हैं कभी भी हम mistakes नहीं करना चाहते हैं पर यह हमें पता करना बहुत जरूरी है कि गलतिया हमारी जिंदगी का बहुत बढ़ा हिस्सा है बोलने के लिए तो हम बोलते हैं कि गलतियों से इंसान सिखता है बर कभ हम यह अपनाते हैं तो मुझे ऐसे लगता है कि अपने आपको गलती करने का मौका देना अगर गलती होती है तो उन चीजों को accept करना, अपनाना और दूसरी चो चीज है बहुत बार हम करते हैं कि हमारी गलती हो को हम अपने वास्तव्य से जोड़ देते हैं है ना जैसे अगर मुझे marks अच्छे नहीं आए तो मैं बोलती हूँ कि मैं बहुत ही बुरी स्टूडेंट हूँ, बहुत ही बुरी विद्यारती नहीं हूँ या फिर कभी कबार मैंने किसी के ऊपर चिला दिया, किसी को कुछ बोल दिया तो मैं बोलती हूँ कि मैं तो बहुत गुस्तेल इंसान हूँ मुझे तो, तो मुझे ऐसे लगता है कि हम हमेशा चीजों को अपने वास्तवे से, अपनी आइडेंटिटी से जोडते हैं और वो जोड़ना थोड़ा हमें कम करना बहुत जरूरी है अगर हमने कोई गलती करी है, तो वो एक हमारा व्यवहार है वो हमारी आइडेंटिटी नहीं है, हमारा वास्तव नहीं है वास्तव नहीं है, तो मुझे ऐसे लगता है कि ये जानना बहुत जरूरी है पहली बात, और धीरे धीरे करके, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आज ही आप शुरू करोगे और आज ही आप एकदम self compassionate बन जाओगे दूसरों की तरफ compassion दिखाना बहुत आसान होता है कई बार लेकिन उतना ही compassion अपनी तरफ दिखाना बहुत मुश्किल होता है हम अपने उपर बहुत difficult बना देते हैं इन चीजों को दूसरी जो चीज होती है मुझे लगता है कि हम हमें पता है कि हम किस तरीके का व्यभार करते हैं किस तरीके का जैसे मैंने बताया कि मैंने गुस्से से किसी के उपर चिला दिया लेकिन हमें यह नहीं पता होता है कि उसके पीछे की भावनाय क्या होती है ना जैसे मैंने चिला वो आप देख सकते हैं, तो मुझे ऐसे लगता है कि यह फीलिंग को जानना, समझना, और अब मैं इसके उपर कैसे काम कर सकती हूँ, कौन सी फीलिंग मुझे चाहिए, वो फीलिंग पाने के लिए मैं क्या कर सकती हूँ, इन चीजों पर काम करना भी हमारे लिए महत्वपूर और फाइनली हम एक मैंडफुलनेस के बारे में आज कल काफी बात कर रहे हैं, उसका मतलब क्या है, कहीं लोगों को पता नहीं होता है, मुझे रखता है मैंडफुलनेस का मतलब यह है कि जो भी चीज आप कर रहे हो, उसको पूरे मन से करना, अपना पूरा मन उसमें लगा क करना, लेकिन सर्फ वो ही मैंडफुलनेस नहीं है, उसके अलावा आपकी रोज की जिंदगी में भी आप मैंडफुलनेस अपना सकते हैं, अगर आप चलने जा रहे हैं, तो पूरे मन से चले, देखे कि मैं कैसे चल रही हूँ, मेरा स्पीड कितना है, मैं कहां किस तरीके से अपना पैर रख रही हूँ, हैना, खाते समय, मैं कितनी बार खाना चबा रही हूँ, कितने पूरा ध्यान अपना खाने पे ही है, हैना, तो ऐसी चीज़े ही मुझे लगता है, बहुत जादा इंपोर्टेंट है, अपने आपको करुणादाई तरीके से देखने के लिए, से अपनाना एक एक करके हम कर सकते हैं, बहुत कम, मैं तो छोटी-छोटी चीज़े हैं मुझे ऐसे लगता है, पर फिर भी हम एक-एक करके अपना सकते हैं, और मुझे आज का ये कालकरम इस नोट पे खतम करना है कि, आज के दिन से इन में से कौन सी चीज़ हम अपनाएंगे प्रतिग्या आपके बिडिकोल जैसे आपने कहा. हम सब को अपने लिए एक प्रतिग्या लेनी चाहिए आज के दिन पर मांसिक स्वास्थे के दिन पर जो हम अपने लिए करें और मेरे लिए ये वो चीज होगी कि कुछ activities है जो मैंने छोड़ दी थी कुछ कारण के वज़े से जिससे मुझे बहुत खुशी मिलती थी जो मेरे बहुत beneficial थे बहुत मुझे अच्छा लगता था करके तो मुझे अभी उनको restart करना है तो मैं अभी उस पर focus करने वाली हूँ very nice that's great मुझे एसे लगता है कि हम सबने ये करना चाहिए और मैं आपको ये पूछना चाहूंगी सबको शोताओ को कि आप ऐसी कौन सी चीज अपनाएंगे जो भी हाज हमने बात करी उसमें से जो आप एक चीज करना चाहोगे और आगे लेके जाना चाहोगे तो इसी नोट मैं हमारे कारकरम का अंत करना चाहूंगी और थैंक यू सो मच आपके प्रेसंस के लिए और थैंक यू कि अपके हैं ओल्स तो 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 देख वे रही ते मेरी ताँ अल्ड़ेट हेलो, नमस्कार, वेलकम आप सभी को, आपका स्वागत है आचार्या 90 FM, यौर ओन रेडियो में, आज हम यहाँ पे हमारा जो कारक्रम है, वो है मानसिक स्वास्थ इस टॉपिक के ऊपर, आज 10 अक्टोबर, मतलब जागतिक मानसिक स्वास्थ दिन है, जिसको हम वर्ल्ड मेंट हेल्डे भी बोलते हैं, और इसी अवसर पर हमाज, आपके सामने की यह कारक्रम कर रहे हैं, इस साल100 mart tatt तॉपिक है वो है wanna is workplace, mental health. हम जहां पर काम करते हैं उस जगह का mental health लेकिन ये कारेक्रम हम हमारे college के students के लिए कर रहे हैं तो हमने सोचा कि हम ऐसी चीज के उपर बात करें जो सारे बच्चे रिलेट कर पाए, students रिलेट कर पाए तो आज हम बात करने वाले हैं मानसिक तरनाओ के उपर stress जो हमें आता है और अब ही एक्जाम जा रहे है तो मुझे लगता है कि इस topic के उपर बात करना तो बहुत ही जरूरी है तो मैं शुरू करना चाहती हूँ सुपढ़ना माम आपसे मैं पूछना चाहती हूँ कि stress अचली है क्या एक छोटी सी चीज है पर वो है क्या मैं इसको वाप्रस बोल के आते हूँ आप सबका स्वागत है आचार्या 90 FM यौर वो है रोन रेडियो में और मैं हूँ मुक्ता जोशी मेरे साथ है सुपढ़ना कश्रपमान हम दोनों आचार्या मराथे कॉलेज में आज कांसिलर्स काम करते है और आज हम आपके सामने एक कारेकरम प्रस्तुत करना चाहते है जो हम इस अवसर पर कर रहे है कि आज 10 अक्टूबर को वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे यानि की जागतिक मानसिक स्वास्थे दिन है और आज के हमारे कारेकरम का टॉपिक भी मानसिक स्वास्थे ही है इस साल हर साल होता है जागतिक मानसिक स्वास्थे दे और इस साल के इस दिन का टॉपिक जो है वो है वर्क प्लेस मेंटल हेल्थ मत लेकिन ये कारेक्रम हम अपने कोलेज के स्टुडेंस के लिए कर रहे हैं विध्यार्थियों के लिए कर रहे हैं। तो इस ही अवसर पर हम ये कारेक्रम का टॉपिक रखना चाह रहे थे। जिसको हम कहेंगे मांसिक तरना है ना transport और अभी तो मुझे लगता है कि एक्जाम्स भी आ रहे हैं बच्चों के, स्ट्रेस तो बहुत ही जादा होता है, तो ये टॉपिक मुझे लगता है कि काफी मदद करेगा, और मैं होप करती हूँ, आशा करती हूँ कि इसका कोई फाइदा हमारे स्टूडेंस को हो. तो मैं शुरू करती हूँ, सुपरणा कश्रप मैं, आप मुझे बताइए कि स्ट्रेस तनाव होता क्या है, एक छोटी सी चीज है, बट एक्जाक्ली उसमें क्या होता है, वो आप प्लीज बताइए.